Hello students, welcome back to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल पर। और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नतापूर्वक अपने सभी कार्यों को भी भली भांति कर रहे होंगे, अपने आप का ख्याल भी रख रहे होंगे। ये हमेशा ध्यान रखना है कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क का निवास होता है और हमें अपना अपना ख्याल रखना है। पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी तंदुरुस्ती, खेल, मौज मस्ती भी ज़रूरी है ताकि हमारे मस्तिष्क को एक नया आयाम प्राप्त हो और हम अपने सभी कार्यों को भली भांति कर सकें। Magnet Brains में आप सभी का मैं पुनः स्वागत करती हूँ। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो देता है कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन या ऑनलाइन शिक्षा एकदम फ्री, जिसमें किसी भी प्रकार के पेड सब्सक्रिप्शन की बात नहीं की जाती, किसी प्रकार का कोई चार्ज नहीं लिया जाता और विषय या कक्षा की पढ़ाई के साथ साथ यहाँ पर आपको आप जैसे स्टूडेंट्स या होनहार स्टूडेंट्स के लिए दिए जाते हैं प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी एकदम फ्री। प्रतियोगी परीक्षाओं में शामिल हैं जैसे NTSC, Olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, JAIIB, CAIIB, कई या यूं कहूं कि सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी यहाँ पर फ्री में ही दिए जाते हैं या प्रोवाइड किए जाते हैं। तो ये बिल्कुल सच है क्योंकि हम जो कहते हैं वही हम करते हैं, हमारी कथनी और करनी समान है। इसलिए आप हमेशा अपने मन में जो भी डाउट है उसको हटाकर हमेशा हमें जुड़े रहिए Magnet Brains के साथ, ताकि आप शिक्षा से संबंधित संपूर्ण जानकारी ले सकें और अपने जो भी लक्ष्य हैं उनको निर्धारित करके आगे बढ़कर सफलता प्राप्त कर दें, क्योंकि हमारा लक्ष्य है आप सभी को अपने अपने लक्ष्यों तक पहुंचाना। यही एकमात्र उद्देश्य को लेकर Magnet Brains ने सभी प्रकार की एजुकेशन, ऑनलाइन एजुकेशन, चाहे वो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो प्रतियोगी परीक्षाओं से रिलेटेड हो, फ्री में ही प्रोवाइड किया है और हमेशा करता रहेगा। तो अपने मस्तिष्क में किसी प्रकार का संदेह आप मत पालिएगा। सुनिए, इस Video के दौरान हम करने वाले हैं हमारी पूरक पाठ्य पुस्तिका संचयन का पाठ है तीन। पूरक पाठ्य पुस्तिका का अंतिम पाठ है ये, नाम है टोपी शुक्ला। अब नाम सुनते ही आपको कुछ लग रहा होगा कि टोपी शुक्ला, टोपी शुक्ला, बिल्कुल सही सुना है आपने, टोपी शुक्ला। ये ऐसे दो मित्रों की कहानी है जिनका धर्म अलग, जाति अलग, लेकिन मन और आत्मा से दोनों में इतना अधिक स्नेह, इतना अधिक प्रेम कि उनकी जो मित्रता थी उसकी पराकाष्ठा पर वे पहुंच चुके थे। लिखा है राही मासूम रजा जी ने और इन्होंने इस पाठ में क्या-क्या बताने का प्रयास किया है हम सब कुछ जानेंगे। सबसे पहले हम जान लें कि लेखक का जन्म कब और कहाँ हुआ।
लेखक राही मासूम रजा जी को कोटि कोटि प्रणाम करते हैं। साथ ही साथ हिंदी के सभी रचनाकारों को हम सादर नमन करते हैं और हृदय से आभार व्यक्त करते हैं कि उन्होंने हिंदी साहित्य को इतनी ऊंचाइयों पर पहुंचाया। राही मासूम रजा जी जन्म हुआ था 1 सितंबर सन 1927, कहाँ? पूर्वी उत्तर प्रदेश, गाजीपुर, गंगोली। मृत्यु हो गई थी 15 मार्च सन उन्नीस सौ बानवे। इन्होंने ये जो पाठ लिखा है इसकी चर्चा हम करने जा रहे हैं, ध्यान से सुनिएगा। बड़ा ही मनोरंजक भी कह सकते हैं और शिक्षाप्रद भी कह सकते हैं और एकदम पारिवारिक माहौल में बसा गढ़ा ये पाठ, हमें ऐसा लगेगा जैसे हम भी उसी पाठ के हिस्सा हैं। कैसे? देखिए, यहाँ पर आपको ये चित्र स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहा होगा कि दो चित्र यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। एक चित्र है कि मेज पर सभी बैठे हुए हैं भोजन की तैयारी में, दूसरा आप देख सकते हैं कि बच्चे आपस में खेल कूद रहे हैं। अब ये चित्र किसके घर का है? ये है टोपी शुक्ला के घर का। ये पाठ है, ये कहानी है दो मित्रों की। दो मित्र, एक का नाम था टोपी, दूसरे का नाम था इफ़्फ़न। इफ़्फ़न और टोपी में बहुत गाढ़ी मित्रता थी, बहुत गहरी मित्रता थी। टोपी शुक्ला ब्राह्मण परिवार से था, वहीं इफ़्फ़न मुस्लिम परिवार से था। दोनों की जाति और धर्म एकदम अलग, लेकिन मित्रता इतनी पवित्र कि उनकी मित्रता जब आ, कहते हैं ना समय की जो गति रहती है उससे आगे शायद ही कोई निकल पाया, या समय से बड़ा बलवान शायद ही कोई हो पाया है। कुछ ऐसा ही हुआ था इनके साथ भी। तो सबसे पहले हम देखते हैं इनकी मित्रता कैसी थी। टोपी शुक्ला और इफ़्फ़न एक ही कक्षा में पढ़ते थे और जो भी उनकी चर्चाएं होती थी, टोपी शुक्ला का इफ़्फ़न के घर आना जाना रहता था। इफ़्फ़न की दादी थी, इफ़्फ़न की दादी की जो भाषा थी वो टोपी शुक्ला को बहुत प्यारी लगती थी। टोपी शुक्ला घंटों इफ़्फ़न की दादी के पास बैठकर बातें किया करता था और इफ़्फ़न की दादी भी टोपी शुक्ला से बहुत अधिक लाड़ दुलार करती थी। इफ़्फ़न तो था ही उनका पोता। इफ़्फ़न से जब पूछा जाता था ना कि आप सबसे अधिक किससे प्रेम करते हो, तो वो कहते देखिए अब्बू जान मुझे कभी कभी डांट देते हैं, अम्मी जान भी कभी कभी डांट लगा देती है और मेरी बड़ी बाजी जो है, बड़ी दीदी, वो भी कभी ना कभी तो डांटती है, लेकिन मेरी दादी ने मुझे कभी नहीं डांटा, इसलिए मैं सबसे अधिक प्रेम, सबसे अधिक प्यार अपनी दादी से करता हूँ। और टोपी शुक्ला को भी इफ़्फ़न की दादी बहुत अच्छी लगती थी। उनके पास वो घंटों बैठकर बहुत सारी बातें किया करता था। अब बात करते हैं हम टोपी शुक्ला के घर की। टोपी शुक्ला के घर में भी दादी थी, माता पिता थे, उसके और भी भाई थे। टोपी शुक्ला की दादी का जो व्यवहार था वो कड़क था।
तो वो थोड़े पढ़े लिखे या इस तरह के परिवार से चली आ रही थी। टोपी शुक्ला की माँ बहुत सीधी सादी महिला थी, उनकी भाषा थोड़ी ग्रामीण भाषा को लिए हुए थी। और जो इफ़्फ़न की दादी थी उनकी भाषा और टोपी शुक्ला की माँ की जो भाषा थी वो समान थी। शायद इसलिए भी टोपी शुक्ला को इफ़्फ़न की दादी बहुत पसंद थी। इफ़्फ़न की दादी का इंतकाल हुआ। जब उनकी मृत्यु हो गई तो टोपी शुक्ला को बहुत दुख हुआ और उसने इफ़्फ़न के घर आना जाना छोड़ दिया, क्योंकि मतलब छोड़ दिया नहीं, लेकिन जाता था, लेकिन उसको ऐसा लगता था जैसे अब घर बिल्कुल सूना है या सुनसान है। और पता है क्या तक कह दिया था उस बच्चे ने, बालक की बात है, कि तुम्हारी दादी क्यों चली गई, इससे अच्छा तो तुम्हारी दादी की जगह मेरी दादी चली जाती। बच्चे हैं, जहां पर लाड़ दुलार मिलता है वो बस उनके हो जाते हैं। ऐसी ही है इन दो मित्रों की कहानी। अब क्या हुआ कि जो इफ़्फ़न के पिताजी थे वो कलेक्टर थे, उनका तबादला हो गया। तबादला मतलब समझते हैं ना, ट्रांसफर। तो इफ़्फ़न और उनका परिवार वहां से चला गया। उनके जाने के बाद मानो टोपी शुक्ला का जीवन तो एकदम एकांत ही हो गया। वो ये कैसे सहन करे कि इफ़्फ़न अब उसके पास नहीं है। इसी प्रेम, इसी मित्रता, इसी दोस्ती की चर्चा करेंगे हम इस पार्ट में। तो आइए चलते हैं और मिलते हैं टोपी शुक्ला और इफ़्फ़न से। लेखक टोपी की कहानी पाठकों को सुनाना चाहते हैं, इसलिए लेखक कहते हैं कि वह इफ़्फ़न की कहानी पूरी नहीं सुनाएगा, बल्कि केवल उतनी ही सुनाएगा जितनी टोपी की कहानी के लिए उसे जरूरी लग रही है। देखिए, लेखक यहाँ पर टोपी शुक्ला की कहानी सुनाना चाहते थे, लेकिन टोपी शुक्ला की कहानी बिना इफ़्फ़न के पूरी नहीं हो सकती थी। इसलिए जब जब टोपी शुक्ला का नाम आएगा, इफ़्फ़न का नाम अपने आप ही आ जाएगा। इफ़्फ़न टोपी की कहानी का एक ऐसा हिस्सा है जिसके बिना शायद टोपी की कहानी अधूरी है। ये दोनों लेखक की कहानी के दो चरित्र हैं। एक का नाम बलभद्र नारायण शुक्ला। बलभद्र नारायण शुक्ला किसका नाम था? टोपी शुक्ला का। याद रखिएगा, बलभद्र नारायण। यदि आपसे पूछा जाए कि टोपी शुक्ला का वास्तविक नाम या मूल नाम क्या था, तो बलभद्र नारायण। और दूसरे का नाम सैयद जरगाम मुर्तुजा, अर्थात इफ़्फ़न का नाम था सैयद जरगाम मुर्तुजा। एक को सभी प्यार से टोपी कहकर पुकारते थे और दूसरे को इफ़्फ़न। याद रहेगा ना, टोपी का नाम क्या था? बलभद्र नारायण, और इफ़्फ़न का नाम था सैयद जरगाम मुर्तुजा।
इफ़न की दादी पूरब की रहने वाली थी। नौ या दस साल की थी जब उनकी शादी हो गई थी। हाँ, इतना हैरान होने की जरूरत नहीं है। पहले यदि हम 50-60 वर्ष पहले की बात करें या 70-80 वर्ष पहले की बात करें तो पहले बहुत कम उम्र में ही शादी हो जाया करती थी और वह लखनऊ आ गई। परंतु जब तक जिंदा रही वह पूरब की ही भाषा बोलती रही, क्योंकि जो कहते हैं ना मातृभाषा, जो हमें अपने जन्म के बाद भाषा मिलती है वही हमारी जीवन भर की भाषा बन जाती है। ठीक वैसा ही उनकी दादी के साथ हुआ। लखनऊ की उर्दू तो उनके लिए ससुराल की भाषा थी। ससुराल वे आ गई थी लखनऊ, कहाँ से? पूरब से। लेकिन अब जो उनकी भाषा थी वो उनकी मायके वाली भाषा थी। उन्होंने तो मायके की भाषा को ही गले लगाए रखा था, क्योंकि उनकी इस भाषा के सिवा उनके आसपास कोई ऐसा नहीं था जो उनके दिल की बात समझ पाता था। कहते हैं ना, बचपन की बात, बचपन की यादें हमेशा हमारे दिल में रहती हैं और जब कभी भी हमें बचपन की बातें याद आ जाती हैं तो हम अकेले ही मुस्कुराने भी लगते हैं। जब उनके बेटे की शादी के दिन आए तो गाने बजाने के लिए उनका दिल तड़पने लगा, परंतु इस्लाम के आचार्यों के घर गाना बजाना भला कैसे हो सकता था। बेचारी का दिल उदास हो गया। लेकिन इफ़न के जन्म के छठे दिन स्नान पूजन उत्सव पर उन्होंने जी भरकर उत्सव मनाया। कहते हैं कि इस्लाम में जो मौलवी रहते हैं उनके विवाह जब संपन्न होते हैं तो उनमें नाच गाना या बजाना कुछ नहीं होता है, इसलिए जो दादी थी उनका शौक था गाने का बजाने का, लेकिन वो उस समय अपनी इच्छाओं को उन्होंने वहीं कचोट कर रह गई। जब इफ़न का जन्म हुआ तो उसके छठे दिन उन्होंने जरूर गाने बजाने किए। लेखक कहते हैं कि इफ़न की दादी किसी इस्लामी आचार्य की बेटी नहीं थी, बल्कि एक जमींदार की बेटी थी। दूध घी खाती हुई बड़ी हुई थी, परंतु लखनऊ आकर वह उसी दही के लिए तरस गईं। जब भी वह अपने मायके जाती तो जितना उनका मन होता जी भर के खाती और बिल्कुल उन्हें ऐसा लगता कि बस मैं तो अपने बचपन में वापस चली गई हूँ, क्योंकि लखनऊ वापस आते ही उन्हें फिर मौलविन बन जाना पड़ता था। मौलवी साहब थी, मौलवी साहब थे, उनकी पत्नी थी, इसलिए मौलविन बन जाता हो, बन जाना होता था और एकदम यहाँ गंभीरता पूर्वक अपना जीवन जीना होता था। इफ़न को अपनी दादी से बहुत ज्यादा प्यार था। प्यार तो उसे अपने अब्बू, अम्मी, बड़ी बहन और छोटी बहन नुजहत से भी था, परंतु दादी से वह सबसे ज्यादा प्यार किया करता था। अम्मी तो कभी कभार इफ़न को डांट देती थी और कभी कभी तो मार भी दिया करती थी। बड़ी बहन भी अम्मी की तरह कभी कभी डांटती और मारती थी। अब्बू भी कभी कभार घर को नया न्यायालय समझकर अपना फैसला सुना दिया करते थे। नुजहत को जब भी मौका मिलता वह उसकी कॉपियों पर तस्वीरें बनाने लगती। कहीं ना कहीं घर का घर मतलब एक एक सदस्य की कमी इफ़न बताता जा रहा था। लेकिन बात आती है जब दादी की कि बस एक दादी ही थी जिन्होंने कभी भी किसी बात पर उनका दिल नहीं दुखाया।
वह रात को उसे बहराम डाकू, अनारपरी, बारह बुर्ज, अमीर हमजा, गुल गुलाब कावली, हातिम ताई, पंचफुल्ला, रानी की कहानियां सुनाया करती थी। इफ़न की दादी की बोली टोपी के दिल में उतर गई। उसे भी इफ़न की दादी की बोली बहुत अच्छी लगती थी और इफ़न भी टोपी की दादी से बहुत अधिक प्रेम या प्यार करता था। और इफ़न की दादी भी जैसे इफ़न को लाड़ दुलार करती थी ना, वैसे ही टोपी को भी लाड़ दुलार करती थी। इसलिए इफ़न और टोपी दोनों को दादी बहुत प्यार करती थी। इफ़न की दादी में टोपी को अपनी माँ की झलक दिखाई देती थी। कहने का अर्थ है कि टोपी की माँ और इफ़न की दादी की बोली एक जैसी थी। टोपी को अपनी दादी बिल्कुल भी पसंद नहीं थी <laughs> क्योंकि वो कड़क थी, बात बात पर टोपी को डांटती थी, बात बात पर टोपी की माँ को भी चिल्लाती थी, नसीहत देती थी। और जब भी उसको लगता था कि जब देखो मेरी दादी तो चिल्लाती रहती, कभी लाड़ दुलार करती ही नहीं, इसलिए उसकी दादी उसको बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी। उसे तो अपनी दादी से नफरत थी। वह पता नहीं कैसी भाषा बोलती थी। टोपी को अपनी दादी की भाषा और इफ़न के अब्बू की भाषा एक जैसी लगती थी। शायद <laughs> वो भी रौबदार व्यक्ति थे, दादी भी रौबदार थी, तो उन दोनों की भाषा एक सी लगती थी। लेखक कहते हैं कि टोपी जब भी इफ़न के घर जाता था तो उसकी दादी के पास ही बैठने की कोशिश करता था, क्योंकि उसे दादी का साथ बहुत अच्छा लगता था। टोपी को इफ़न की दादी का हर एक शब्द शक्कर की तरह मीठा लगता था। पके आम के रस को सुखाकर बनाई गई मोटी परत की तरह मजेदार लगता था। आपने खाई है आम की मोटी परत? खाई होगी ना, कितनी अच्छी लगती है। तिल के बने व्यंजनों की तरह अच्छा लगता था। यहाँ पर लेखक ने कितने अच्छे अच्छे शब्दों का प्रयोग किया है। इफ़न की दादी के लिए उन्होंने विशेषणों का प्रयोग किया है कि ऐसी लगती थी, वैसी लगती थी। हर हाल में topi shukla को इफ़न की दादी ही अच्छी लगती थी अपनी दादी से ज्यादा। लेखक कहते हैं कि इफ़न की दादी टोपी से हमेशा एक ही सवाल पूछकर बात आगे बढ़ाती थी कि उसकी अम्मा क्या कर रही है। जब भी इफ़न की दादी टोपी से मिलती हमेशा यही कहती थी, क्या कर रही है तुम्हारी अम्मा? तो बार बार ये अम्मा या अम्मी शब्द सुनकर टोपी के मन में यही शब्द बैठ गया और एक बार तो गजब हो गया। <laughs> पता है क्या हुआ? गलती से टोपी ने अपनी मम्मी को अम्मी कह दिया। ओ, और सब लोग खाने की मेज पर या टेबल पर बैठे ही थे और अचानक टोपी ने कहा अम्मी, और दादी ने जब ये अम्मी शब्द सुना तो दादी का गुस्सा तो सातवें आसमान पर चला गया। भला बुरा सुनाने लगी उसको माँ को कि कितना कहा है कि कहाँ कहाँ जाता रहता है, उस लड़के के साथ घूमता रहता है, कौन सी भाषा बोल रहा है, बहुत सारी बातें सुनाने लगी। देखिए क्या क्या सुनाया था उन्होंने।
और जो इफ़न की दादी थी वो हमेशा क्या कहती थी, जब भी टोपी से मिलती वो यही कहती, तुम्हारी अम्मा क्या कर रही है। यहीं से बात शुरू हो जाती थी। पहले पहले तो टोपी को समझ में नहीं आता था कि अम्मा क्या होता है, लेकिन बाद बाद में उसे समझ आ गया कि माता जी को ही अम्मा कहा जाता है। जब टोपी ने अम्मा शब्द सुना तो उसे ये शब्द बहुत अच्छा लगा। जिस तरह गुड़ की डाली को मुंह में रखकर उसके स्वाद का आनंद लिया जाता है, उसी तरह वह इस शब्द को भी बार बार बोलता रहा, अम्मा, अम्मी, इस तरह से, है ना। वो बार बार अम्मा, अब्बू, बाजी, उसे ये शब्द बहुत अच्छे लग रहे थे और इनको बार बार वो रिपीट किए जा रहा था। अम्मा, अम्मी, अब्बू, बाजी, अम्मी माताजी, अब्बू पिताजी, बाजी बहन। उसको बहुत अच्छे ये शब्द लगे तो उनको मतलब बार बार रिपीट किए जा रहा था। एक दिन टोपी को बैंगन का भुर्ता जरा ज्यादा अच्छा लगा। खाने की टेबल पर बैठे हैं सब लोग, उनके पिताजी, दादी और उनके भाई बहन, साथ ही टोपी। एक दिन टोपी को बैंगन का भुर्ता जरा ज्यादा अच्छा लगा। राम दुलारी टोपी की माँ खाना परोस रही थी। टोपी ने कह दिया, अम्मी जरा बैंगन का भुर्ता। ओ एम जी, अम्मी, यह शब्द सुनते ही मेज पर बैठे सभी लोग चौंक गए। हाथ का निवाला मुंह में जाने से रुक गया और सब के सब टोपी को घूरने लगे। उनके हाथ खाना खाते खाते रुक गए। वे सभी लोग टोपी के चेहरे की ओर आश्चर्यचकित होकर देखने लगे। और दादी को देखिए क्या हुआ। टोपी की दादी सुभद्रा देवी तो उसी वक्त खाने की मेज से उठकर खड़ी हो गई और क्या कहने लगी, टोपी की मां राम दुलारी ने टोपी को बहुत मारा। टोपी की दादी का क्या नाम था? सुभद्रा देवी। टोपी की मां का नाम क्या था? राम दुलारी ने टोपी को फिर बहुत मारा। एक ही बात बार बार पूछ रही थी कि क्या अब वो इफन के घर जाएगा? बोल, जाएगा इफन के घर? इस तरह से मारती जा रही, प्रश्न पूछती जा रही, लेकिन टोपी भी एक ही जवाब दिए जा रहा। इसके उत्तर में हर बार टोपी हाँ ही कहता था। मुन्नी बाबू और भैरव जो टोपी के भाई थे, वे टोपी की पिटाई का तमाशा <laughs> देखते रहे। कहते ना भाई भाई में जब एकदम मजे भी आते हैं कि अच्छा इसकी पिटाई हो रही, तमाशा देखते हैं। तो ऐसे ही उसके भाई भी उसकी पिटाई का तमाशा देखने लगे। लेखक कहते हैं कि जब टोपी की पिटाई हो रही थी उसी समय मुन्नी बाबू एक और बात जोड़कर बोले कि एक दिन उन्होंने इसे रहीम कबाबची की दुकान पर कबाब खाते भी देखा है। बेचारे टोपी की पिटाई तो हो ही रही थी और उसके भाई ने एक और शिकायत ऐड कर दी, एक और शिकायत जोड़ दी कि पता है मम्मी, पता है माता जी, एक बार उसने रहीम कबाबची की दुकान पर इसको कबाब खाते भी देखा है और हम तो ब्राह्मण हैं, हम तो ये सब खाते नहीं। सच्ची बात यह थी कि टोपी ने मुन्नी बाबू को कबाब खाते देख लिया था और मुन्नी बाबू ने उसे एक अन्नी रिश्वत दी थी ताकि टोपी घर पर उनकी शिकायत ना करे। ओहो, ठीक है, उस दिन तो टोपी की इतनी पिटाई हो गई थी कि उसका सारा शरीर दर्द कर रहा था, बहुत मारा था उसको। दूसरे दिन जब टोपी स्कूल गया और स्कूल में इफ़्फ़न से मिला तो उसने उसे पिछले दिन की सारी बातें बता दी कि पता है मित्र, पता है इफ़्फ़न, कल क्या हुआ, सारी बातें बता दी कि मैंने अपनी मम्मी को अम्मी कह दिया तो घर में तो जैसे तमाशा हो गया, फिर मेरी माँ ने मुझे बहुत मारा, देखो मुझे इतनी पिटाई लगाई, सारी बातें उसने अपने मित्र इफ़्फ़न को बता दी। दोनों भूगोल शास्त्र की कक्षा को छोड़कर बाहर निकल गए। पंचम की दुकान से इफ़्फ़न ने केले खरीदे, क्योंकि बात यह थी कि टोपी फल के अलावा बाहर की किसी भी चीज़ को हाथ भी नहीं लगाता था। हाँ, यदि बाहर की चीज़ खाना ही तो वो फल वगैरह खा लेता था। टोपी बहुत ही भोलेपन से इफ़्फ़न से कहता है कि क्या ऐसा नहीं हो सकता कि वे लोग दादी बदल लें। <laughs> देखिए बच्चों की बातें देखिए यहाँ पर कि टोपी ने कहा कि इफ़्फ़न, क्या ऐसा नहीं हो सकता कि हम लोग दादी बदल लें, तुम्हारी दादी मुझे दे दो, मेरी दादी तुम्हें दे दो। तो ये बच्चों की बातें हैं। और एक और क्या हुआ था वो और सुनिएगा, तब उसको सुनकर तो आप मतलब हैरान हो जाएंगे। उसकी दादी इफ़्फ़न के घर और इफ़्फ़न की दादी उसके घर आ जाए। टोपी कहता है कि उसकी दादी की बोली तो इफ़्फ़न के परिवार की बोली की तरह है। टोपी की इस बात का जवाब देते हुए इफ़्फ़न कहता है कि टोपी की यह इच्छा पूरी नहीं हो सकती। अब देखिए, इफ़्फ़न ने उसको ये खबर सुनाई। इस खबर को सुनकर टोपी तो मानो इतना व्यथित हुआ, आखिर क्या हुआ? टोपी ने कहा कि ये तुम्हारी इच्छा, दादी बदलने की इच्छा कभी पूरी नहीं हो सकती। क्यों? उसके अब्बू यह बात नहीं मानेंगे, क्योंकि उसकी दादी उसके अब्बू की अम्मा भी तो है। जब टोपी और इफ़्फ़न बात कर रहे थे उसी समय इफ़्फ़न का नौकर आया और खबर दी कि इफ़्फ़न की दादी का देहांत हो गया है। शाम को जब वह इफ़्फ़न के घर गया तो वहां शांति थी और घर लोगों से भरा हुआ था, क्योंकि इफ़्फ़न की दादी, जिसको इफ़्फ़न और टोपी शुक्ला बहुत अधिक प्यार करते थे, वो दादी अब इस संसार को छोड़कर जा चुकी थी और ये दोनों बच्चे सहन नहीं कर पा रहे थे। तब टोपी ने क्या कहा था, या एक और बात सुनिए। परंतु एक दादी के ना होने से टोपी के लिए पूरा घर खाली हो चुका था, जबकि टोपी को दादी का नाम भी मालूम नहीं था, परंतु उसका इफ़्फ़न की दादी से बहुत गहरा संबंध बन गया था। दोनों अपने घरों में अजनबी और भरे घर में अकेले थे, क्योंकि दोनों को ही उनके घर में कोई समझने वाला नहीं था। यहाँ सिर्फ और सिर्फ इफ़्फ़न की दादी थी जो इफ़्फ़न को भी समझती थी और टोपी को भी समझती थी। दोनों ने एक दूसरे का अकेलापन दूर कर लिया था। टोपी इफ़्फ़न को सहानुभूति देता हुआ कहता है कि इफ़्फ़न की दादी की जगह उसकी दादी मर गई होती तो ठीक हुआ होता।
बच्चे की मन, बच्चे को जहाँ लाड़ दुलार और प्यार मिलता है, बच्चे बस उसी तरफ चले जाते हैं। तो इफ़न की दादी बहुत अधिक प्यार करती थी इफ़न से भी और टोपी से। तभी तो टोपी ने कहा कि तुम्हारी दादी क्यों मर गई, इससे अच्छा तो मेरी दादी मर गई होती, क्योंकि उन्होंने जो टोपी था उसकी दादी हमेशा डांटती फटकारती रहती थी, शायद इसलिए बच्चे हैं कह दिया। लेखक कहते हैं कि टोपी ने 10 अक्टूबर सन 45 को कसम खाई थी कि अब वह किसी भी ऐसे लड़के से कभी भी दोस्ती नहीं करेंगे जिसके पिता कोई ऐसी नौकरी करते हों जिसमें बदली होती रहती हो, क्योंकि इफ़न के पिता का तबादला हो गया और इफ़न अब उस गांव से चला गया और रह गया टोपी बिल्कुल अकेला। पहले तो दादी का इंतकाल हो गया और अब इफ़न भी पिताजी के तबादले या ट्रांसफर के कारण वहां से चला गया। 10 अक्टूबर सन 45 1945 का टोपी के जीवन के इतिहास में बहुत अधिक महत्व रखता है, क्योंकि इस तारीख को इफ़न के पिता बदली पर मुरादाबाद चले गए। टोपी दादी के मरने के बाद तो अकेला महसूस कर ही रहा था और अब इफ़न के चले जाने पर वह और भी अकेला हो गया, क्योंकि दूसरे कलेक्टर ठाकुर हरिनाम सिंह के तीन लड़कों में से कोई भी उसका दोस्त नहीं बन सका। इफ़न के पिता क्या थे? कलेक्टर थे। उनका ट्रांसफर हो गया और टोपी बिल्कुल अकेला हो गया। डब्बू बहुत छोटा था, बीलू बहुत बड़ा था, गुड्डू था तो बराबर का, परंतु केवल अंग्रेजी बोलता था। जो दूसरे कलेक्टर आए उनके तीन बच्चे थे, लेकिन टोपी की दोस्ती उनसे नहीं हो पाई। अब ना तो इफ़न था और ना ही इफ़न की दादी जो उसे समझ सकें। घर में ले देकर एक बूढ़ी नौकरानी, नाम था सीता, जो उसका दुख दर्द समझती थी, तो वह अब सीता के साथ ही समय गुजारने लगा। ठंड के दिन शुरू हो गए थे और मुन्नी बाबू के लिए कोट का नया कपड़ा आया और भैरव के लिए भी नया कोट का बना, लेकिन टोपी को मुन्नी बाबू का पुराना कोट मिल गया। अब बेचारे जो बीच के बच्चे रहते हैं उन्हें शायद नए कपड़े पहले मिलते ही नहीं थे। बड़े का छोटे को, छोटे का छोटे को ऐसे मिलता रहता था। तो सब बड़े भाई का भी नया कोट सिला, छोटे को भी नया, और टोपी को उनका बड़े भाई का कोट मिल गया। टोपी को बड़ा बुरा लगा कि सबके नए ड्रेस बन रही हैं या कोट बन रहे हैं तो मेरा भी तो नया आना चाहिए। तो सबने उसको डांट फटकार दिया। तो टोपी ने सोचा कि यदि मैं ये कोट ही किसी को दे दूं तो शायद मुझे नया कोट मिल जाए। लेकिन हुआ क्या, देखिए जरा। वैसे कोट बिल्कुल नया ही था, क्योंकि जब वह बनाया गया था तब वह मुन्नी बाबू को पसंद नहीं आया था। मुन्नी बाबू टोपी के बड़े भाई। टोपी ने वह कोट उसी वक्त दूसरी नौकरानी केतकी के बेटे को दे दिया। वह खुश हो गया। नौकरानी के बच्चे को दे दी गई कोई भी चीज वापस तो ली नहीं जा सकती थी, इसलिए तय यह हुआ कि टोपी ठंड ही खाएगा। बेचारे टोपी को नया कोट नहीं सिलवाया।
इस पर दादी और टोपी के बीच बहस हुई और दादी ने पूरा घर अपने सिर पर उठा लिया। जब टोपी को उसकी मां ने दादी को उल्टा जवाब देने के लिए पीटा तो उनकी बूढ़ी नौकरानी सीता टोपी को समझाने लगी कि अब वह दसवीं कक्षा में पहुंच गया है। सुन लीजिए, क्योंकि आप भी दसवीं कक्षा में, जिद नहीं करना है, <laughs> बड़ों की बात सुनना है। उसे दादी से इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। सीता ने तो बड़ी आसानी से यह कह दिया कि टोपी दसवीं कक्षा में पहुंच गया है, परंतु टोपी के लिए दसवीं कक्षा में पहुंचना इतना भी आसान नहीं था। दसवीं कक्षा में पहुंचने के लिए टोपी को बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ी थी, क्योंकि वहां पर जो उन, उसका मित्र था, पहले तो वो दोनों मित्र आपस में मिलजुल कर पढ़ाई कर लिया करते थे और जो भी समस्याएं रहती थी साथ में मिलकर सुलझा लिया करता थे। अब इफ़न चले गए हैं, टोपी अकेले रह गए। अब आ गई है class 10th। अब इसलिए टोपी बड़े हैरान और परेशान। दो साल तो टोपी फेल ही हुआ। अब सुनिए, कोई भी बच्चा, यहाँ पर चाइल्ड साइकोलॉजी की हम बात करेंगे कि यदि बच्चा किसी क्लास में बार बार फेल हो रहा है, फेल हो रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो पढ़ना नहीं जानता। हो सकता है उसके पीछे बहुत सारी ऐसी परिस्थितियां हों जिनके कारण वो पढ़ नहीं पा रहा है। तो उसकी मानसिक स्थिति को भी हमें समझना होगा। लेखक ने बहुत अच्छी बात कही है यहाँ पर कि वह पढ़ाई में बहुत तेज था, परंतु उसे कोई पढ़ने ही नहीं देता था। छोटी बहन थी, कॉपी किताबें फाड़ देती थी। बड़ा भाई था, ये ले आओ, वो कर दो, ये काम कर दो। और कभी-कभी उसके पिताजी की कुछ ऐसे कार्य या बहसें छिड़ जाती कि वो पढ़ ही नहीं पाता था परीक्षाओं के दिनों में। जब भी टोपी पढ़ाई करने बैठता था तो कभी उसके बड़े भाई मुन्नी बाबू को कोई काम याद आ जाता या उसकी माँ कोई ऐसी चीज़ मंगवानी पड़ जाती जो नौकरों से नहीं मंगवाई जाती, तो टोपी जा ये ले आ, टोपी जा वो ले आ। अगर ये सारी चीज़ें ना होती तो कभी उसका छोटा भाई भैरव उसकी कॉपियों के पन्नों को फाड़ देता, उनके हवाई जहाज बनाकर उड़ाने लग जाता। यह तो थी पहले साल की बात, इसलिए पहले साल में दसवीं में फेल हो गए टोपी बाबू। ठीक है, अब दूसरे साल क्यों फेल हुए? देखिए, दूसरे साल उसे टाइफाइड हो गया था, जिसके कारण वह पढ़ाई नहीं कर पाया और दूसरे साल भी फेल हो गया। तीसरे साल वह पास तो हो गया, परंतु थर्ड डिवीजन में, मतलब ले देकर सिर्फ और सिर्फ पास हुए। तो दादी का डायलॉग क्या था? ये थर्ड डिवीजन कलंक के टीके की तरह उसके माथे से चिपक गया और उसकी दादी उसको ऐसे कहती थी, टोंट कसती थी। क्या कहती थी? टोपी के सभी दोस्त दसवीं कक्षा में थे, इसलिए वह उन्हीं से मिलता और उन्हीं के साथ खेलता। अपने साथ नवीं कक्षा में पढ़ने वालों में से किसी के साथ भी उसकी दोस्ती नहीं थी। जब भी वह कक्षा में बैठता उसे अजीब सा लगता। टोपी ने किसी ना किसी तरह इस साल को झेल लिया कि चलो ठीक है, परंतु जब सन इक्यावन में भी उसे नवीं कक्षा में ही बैठना पड़ा तो बिल्कुल गीली मिट्टी का पिंड हो गया।
क्योंकि अब उसका मस्तिष्क शून्य हो चुका था, अर्थात वो सोचता कि अब मैं क्या करूं, घर में पढ़ नहीं सकता, स्कूल में ऐसे दोस्त नहीं हैं जिनके साथ मैं मन की बात शेयर कर सकूं। इस तरह से वो पूरी तरह से गीली मिट्टी का पिंड, अर्थात मिट्टी का माधो कहते हैं ना, आपने यदि कहावत सुनी हो तो वैसा वो हो गया था। क्योंकि अब तो दसवें में कोई उसका दोस्त नहीं रह गया था। जो विद्यार्थी सन उनचास आठवीं कक्षा में थे, अब वे दसवीं कक्षा में थे। जो उनचास में सातवीं कक्षा में थे वो टोपी के साथ पहुंच गए। उन सभी के बीच में वह अच्छा खासा बूढ़ा दिखाई देने लगा। वही जो कक्षा का सबसे तेज लड़का था, उसने टोपी से पूछा कि वह उन लोगों के साथ क्यों खेलता है, उसे तो आठवीं कक्षा वालों से दोस्ती करनी चाहिए। इस पर टोपी का क्या रिएक्शन था वो भी देखते हैं। अब क्या हुआ, क्योंकि वे लोग आगे दसवीं कक्षा में चले जाएंगे और टोपी को तो आठवीं वालों के साथ ही रहना है, इसलिए हमसे दोस्ती कर लो। वहां का एक लड़का था, वो उसे हमेशा टोपी को कहता था, उनसे दोस्ती करना टोपी के लिए अच्छा हो गया। यह बात टोपी को बहुत बुरी लगी और ऐसा लगा जैसे यह बात उसके दिल के आर पार हो गई हो। और उसने उसी समय कसम खाई कि इस साल उसे टाइफाइड हो या टाइफाइड का बाप, अब वह हर हाल में पास होकर ही दिखाएगा। परंतु साल के बीचों बीच में चुनाव आ गए। पिताजी चुनाव में खड़े हो गए और जो राजनीति का माहौल था वो घर में आ गया। टोपी के पिता डॉक्टर भृगु नारायण नीले तेल वाले चुनाव लड़ने के लिए खड़े हो गए। अब जिस घर में कोई चुनाव के लिए खड़ा हो उस घर में कोई पढ़ लिख कैसे सकता है भला। वह तो टोपी के पिता चुनाव हार गए। तब घर में थोड़ी शांति हुई और टोपी ने देखा कि उसकी परीक्षा को ज्यादा समय नहीं रहा है। वह पढ़ाई में जुट गया, परंतु जैसा वातावरण टोपी के घर में बना हुआ था ऐसे वातावरण में कोई कैसे पढ़ सकता था। अर्थात बच्चों की फेल होना या पढ़ाई में अपने आप को अपने आप का सही से प्रदर्शन ना कर पाना सिर्फ और सिर्फ बच्चे या स्टूडेंट या विद्यार्थी की ही जिम्मेदारी नहीं है। माहौल कैसा है, घर का वातावरण कैसा है, ये सारी चीज़ें अफेक्ट करती हैं। यदि हमें बच्चों से अच्छी रिजल्ट की उम्मीद होगी तो उन्हें वैसा वातावरण भी देना होगा। ये हम सबको समझना होगा। ये मैं सभी पेरेंट्स से अनुरोध करना चाहूँगी, आग्रह है मेरा कि अपने अपने बच्चों को वो माहौल ज़रूर दीजिए जिसकी अपेक्षा हम उनसे करते हैं कि पढ़ाई में अव्वल आए या पढ़ाई में अच्छा करे या जिस भी फील्ड में वो हैं, जिस भी क्षेत्र में वे हैं, तो उन्हें उस तरह का माहौल देना भी हमारी ही जिम्मेदारी है। इसलिए टोपी का पास हो जाना ही बहुत था। टोपी के दो साल एक ही कक्षा में रहने के बाद जब वह पास हुआ तो उनकी दादी बोली, वाह टोपी को भगवान नजरबंद से बचाए, बहुत अच्छी रफ्तार पकड़ी है, तीसरे साल पास हुआ वो भी तीसरी श्रेणी में, चलो पास तो हो गया। <laughs> इस तरह से दादी ने टोंट मारे। परंतु लेखक कहते हैं कि सभी को उसकी मुश्किलों को भी ध्यान में रखना चाहिए कि वह किस वजह से दो साल फेल हुआ और तीसरे साल में थर्ड डिवीजन से पास हुआ।
उसने ये साल के शुरुआत में ही सोच लिया था कि मैं बहुत अच्छे से पढ़ाई करूंगा, लेकिन घर में राजनीतिक माहौल हो गया, पिताजी चुनाव में लड़ने के लिए खड़े हो गए और जिस घर में लड़ने या चुनाव का माहौल हो उस घर में शांति भला कैसे रहती, तो बच्चा कैसे पढ़ता। लेकिन फिर भी उसने हिम्मत नहीं हारी और जी जान से मेहनत की और एटलीस्ट एट लास्ट वो पास हो गया। आशा करती हूँ आपको बहुत अच्छे से ये पाठ समझ आया होगा और कई सारी जानकारी, शिक्षा, वैल्यूज भी आपने ग्रहण किए होंगे जिनको आप लाइफ लॉन्ग अपने जीवन में लागू करेंगे। Magnet Brains इसी तरह के कई वीडियोस आपके लिए प्रोवाइड कराते रहेंगे। ना केवल हिंदी बल्कि सभी विषय के वीडियोस यहाँ पर प्रोवाइड किए जाते हैं एकदम फ्री। कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की एजुकेशन एकदम फ्री में दी जाती है। साथ ही साथ सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी बेस्ट फैकल्टीज के द्वारा फ्री में प्रोवाइड किए जाते हैं। परीक्षाओं में शामिल हैं जैसे NTSE, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाएं। चलते हैं विषय की ओर। जैसे कक्षा 10th में हैं आप, class 10th में हैं, तो इनके वीडियोस आप हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं, इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं। यदि सीनियर सेकेंडरी की बात करें तो सेम कि आप बिल्कुल छठवीं से बारहवीं तक के ऑनलाइन वीडियोस हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में देख सकते हैं। ये डिपेंड आप पर करता है कि आप किस माध्यम को अपना चुनते हैं। जैसे आपको हिंदी में देखना है और जिस भी विषय पर जाना है तो आप उस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आप उसकी प्लेलिस्ट पर जाएंगे, वहां पर हर एक टॉपिक को एकदम वेल ऑर्गेनाइज तरीके से रखा गया है ताकि आपको सर्च करने में किसी प्रकार की असुविधा ना हो। जैसे हिंदी, हिंदी में आप गए, हिंदी में आप देखिए तो वहां पर वेल ऑर्गेनाइज्ड है कि आप क्या देखना चाहते हैं, एनसीईआरटी या सीबीएसई आधारित पाठ्यक्रम, या आप चाहते हैं पाठ का संपूर्ण सारांश, या फिर बहुविकल्पीय प्रश्न, NCERT solutions, complete chapter revision, जो भी आपको देखना है जस्ट आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करते ही आपके सामने वीडियो आ जाएगा और आप उसका लाभ उठा सकते हैं। जस्ट एग्जाम्पल कि आपको एनसीईआरटी आधारित पाठ्यक्रम देखना है तो आपने क्लिक किया, क्लिक करते ही पाठ्यक्रम का वीडियो आपके सामने आ जाएगा जिसमें आपके दोनों कोर्स की पुस्तकों का पाठ्यक्रम, साल भर का पाठ्यक्रम शामिल है इस वीडियो में। आप ये ना सोचें कि शायद कोर्स ए का हो या शायद कोर्स बी का हो, course A plus course B दोनों की जानकारी, पाठ्यक्रम की जानकारी इस वीडियो में है। तो इस वीडियो में आप देखेंगे कि पाठ्यक्रम जो है हमारी पाठ्यपुस्तक कोर्स ए क्षितिज और कृतिका में कितने पाठ हैं, कौन इनके लेखक हैं, जो भी पाठ है उसमें क्या पढ़ने वाले हैं। ठीक उसी तरह से कोर्स बी में स्पर्श और संचयन में कितने चैप्टर्स हैं, कितने पाठ हैं, काव्यखंड में कितने हैं, गद्यखंड में कितने हैं, कौन कवि हैं, कौन लेखक हैं, इस पाठ में आप क्या पढ़ेंगे, संपूर्ण जानकारी। कहा ना कि आप इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर पाएंगे और वो भी बहुत अच्छे तरीके से कि जब आप इस वीडियो को देख लेंगे तो आपको पाठ्यक्रम से संबंधित कोई भी डाउट मस्तिष्क में नहीं रहेगा, इतना मैं आपसे कहती हूँ।
साथ ही साथ आपको ये वीडियो पसंद भी आएगा, पसंद आएगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको आगे आने वाले न्यू न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन प्राप्त होती रहे और आप अपने आप को अपडेटेड रख सकें। कम्युनिटी पोस्ट पर भी अपडेटेड रहिए, आगे आने वाले जो वीडियोस होते हैं उनके बारे में जानकारी दी जाती है ताकि आप I am the first one, इस तरह से आप वीडियो का लाभ उठा सकें। शेयर कीजिए ताकि आप जिस तरह का फ्री एजुकेशन का, बेस्ट एजुकेशन का लाभ उठा रहे हैं, उसी तरह से आपके सभी फ्रेंड्स ऑनलाइन फ्री एजुकेशन का लाभ उठा सकें और अपनी शिक्षा का परचम न केवल परिवार, समाज या अपने देश में ही फहरा सकें, बल्कि संपूर्ण विश्व में अपने आप का नाम रोशन कर सकें। ठीक है, यहाँ पर बात करते हैं कि Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, जी हाँ, भारत का नंबर वन प्लेटफॉर्म जो ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री देता है। कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री में प्रोवाइड की जाती है, किसी प्रकार का कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लिया जाता। और यहाँ पर ना केवल विषय के वीडियोस बल्कि सभी प्रकार के प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी शामिल हैं। तो बने रहिए हमारे साथ हमेशा, स्वस्थ रहिए, खुश रहिए। मिलते हैं Next Video में। Bye bye, thank you so much.